सब्सक्राइब कीजिए Health Touch चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक औषधियाँ और जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार दोस्तों, Health Touch में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको जिस औषधि के बारे में बताने वाले हैं वो है महायोगराज गुग्गुलु। इसमें दो तरह का आता है, एक योगराज गुग्गुलु के नाम से आता है और एक महायोगराज गुग्गुलु के नाम से आता है। आज हम आपको महायोगराज गुग्गुलु के बारे में बताने वाले हैं। अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे योगराज गुग्गुलु के बारे में। दोनों ही काफ़ी अच्छी औषधि है, लेकिन जो महायोगराज गुग्गुलु है इसका काफ़ी अच्छा प्रयोग है आयुर्वेद में और ये कठिन से कठिन रोगों को नष्ट करने की सामर्थ्य रखता है। आज हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे, इसको कैसे बनाया जाता है, किन किन औषधियों के मिश्रण से इसको बनाया जाता है, कैसे आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और किन किन रोगों में आप इसको प्रयोग कर सकते हैं, क्या इसकी मात्रा है, क्या इसका रेट है, कितनी पैकिंग में आता है। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले हम आपको बताते हैं, ये जो पैकिंग है ये बैद्यनाथ कंपनी की तरफ से आता है। ये 40 टैबलेट की पैकिंग में उपलब्ध है। इसमें एक 20 टैबलेट का भी आता है जो कि इससे थोड़ा महंगा होता है। इसका जो रेट होता है आज की तारीख में इसका जो रेट है एक सौ नवासी रुपये है 40 टैबलेट में। ये महायोगराज के बारे में मैं बोल रहा हूँ। इसमें जो योगराज गूगल आता है वो इससे काफ़ी सस्ता आता है, लेकिन उसमें कुछ दवाइयाँ कम होती है और इससे रिजल्ट में भी वो काफ़ी कम होता है। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, ये फार्मूला, इसका जो कंपोजिशन है वो आप इसमें देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको आगे पूरी जानकारी देने वाला हूँ कैसे इसको बना सकते हैं और क्या इसका कंपोजिशन है। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं इसको बनाने का तरीका और किन औषधियों के मिश्रण से इसको बनाया जाता है। तो इसमें सबसे पहले जो औषधि है वो सौंठ है, छोटी पीपल है, चव्य है, पीपला मूल है, चित्रक मूल है, चित्रक मूल की छाल है। इसके अलावा इसमें घी में सेकी हुई हींग, अजवाइन, पीपल, पीली सरसों, जीरा दोनों, काला और सफ़ेद, रेणुका, इंद्रजौ, पाठा, बायबिडिंग, गज पीपल, कुटकी, अतीस, भारंगी मूल, मोरुआ और बच, प्रत्येक इन सभी औषधियों को जो है तीन तीन मासे इसमें इसको इस्तेमाल किया जाता है। इन सभी का जो है बारीक चूर्ण इसमें तीन तीन मासे लेकर इसको हरड़, बहड़ा, आंवला और समभाग इन तीनों को लेकर, यानी जो त्रिफला होता है इनको समभाग मात्रा में लेने के बाद इसका भी कपड़ छान चूर्ण तैयार कर लिया जाता है। और कपड़ छान चूर्ण तैयार करने के बाद इसमें दस तोला इसकी मात्रा होती है। इसके साथ साथ इसमें गिलोय, दशमूल, क्वाथ का जो इसमें शुद्ध किया हुआ गूगल होता है उसमें इसमें पंद्रह तोला इस्तेमाल किया जाता है।
वंग भस्म, रौप्य भस्म, नाग भस्म, लोह भस्म, अभ्रक भस्म, मंडूर भस्म और रस सिंदूर, इन सभी औषधियों को चार चार तोला लिया जाता है। इन सभी को लेने के बाद सबसे पहले जो काष्ठ औषधियाँ होती हैं, जो कि पाउडर करनी होती है या जड़ी बूटी जो होती है, उन सभी का सबसे पहले चूर्ण तैयार कर लिया जाता है। चूर्ण तैयार करने के पश्चात इसमें जो है रस सिंदूर को अच्छी तरीके से खरल में इसको डालकर घुटाई की जाती है। घुटाई करने के बाद इसमें जो है अन्य जो भस्में हमने बताई हैं उन सभी भस्मों को इसमें मिला दिया जाता है और मिलाने के बाद इसकी अच्छी तरीके से इसकी घुटाई होती है। घुटाई होने के बाद जो अन्य जो औषधियाँ हमने चूर्ण के फॉर्म में तैयार करके रखी है उन सभी औषधियों को इसमें मिला दिया जाता है और मिलाकर इसको अच्छी तरीके से इसकी घुटाई की जाती है। घुटाई करने के बाद जब ये पूरी तरीके से घुट जाता है तो इसमें जो है शुद्ध गूगल इसमें मिला दिया जाता है। शुद्ध गूगल मिलाने के बाद इसकी फिर से इसकी अच्छे तरीके से इसमें घुटाई की जाती है। घुटाई करने के बाद इसमें घी या एरंड के तेल के साथ इसको फिर से इसको घुटाई की जाती है और घुटाई करने के बाद इसे दो दो रत्ती की इसकी गोलियां बनाकर इसको छाया में सुखाकर रख लिया जाता है। ये महायोगराज गूगल आपका तैयार हो चुका है। ये महायोगराज गूगल बनाने की जो विधि है, इसमें जो योगराज गूगल होता है, इसमें ये जो भस्म मैंने इसमें बताई हुई है भस्म नहीं होती, उसके बारे में मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा। आ, तो इसमें जो आपका ये महायोगराज गूगल तैयार हो चुका है, इसमें कुछ लोग इसमें एक्स्ट्रा भस्म भी मिलाते हैं और इसमें कुछ लोग अगर अपने आप से तैयार करते हैं तो इनमें से कुछ दवा जो भस्म होती है उसको नहीं भी डालते। लेकिन जो इसका पूरा योग होता है, जो कि आप इसे बैद्यनाथ में देख रहे हैं, ये बैद्यनाथ का पूरा योग है और ये बैद्यनाथ इसी योग के तहत इसको बनाता है। तो चलिए जान लेते हैं इसमें जो आपने तीन तीन रत्ती की गोलियां बनाई हैं इसको आप कैसे इसको ले सकते हैं। इसका जो अनुपान और मात्रा होती है वो एक एक गोली होती है सुबह शाम। इसको अलग-अलग अनुपान के हिसाब से इसको लिया जा सकता है। जैसे कि इसको अगर समस्त वात विकारों में लेना है तो इसे रासनादिक वात के साथ इसको ले सकते हैं। वात रक्त में लेना है तो इसको गिलोय के साथ ले सकते हैं या गिलोय काढ़े के साथ इसको ले सकते हैं। मेदोवृद्धि में अगर इसको प्रयोग करना है तो शहद के साथ इसको प्रयोग करना चाहिए। पांडु रोग में लेना है तो गौमूत्र के साथ इसको लेना चाहिए। कुष्ठ रोगों में लेना है तो नीम की छाल के क्वाथ के साथ इसको लेना चाहिए। सोत और शूल रोगों में अगर इसको लेना है तो पीपल के क्वाथ के साथ इसको लेना चाहिए। नेत्र रोगों में इसको त्रिफला क्वाथ के साथ इसको लेना चाहिए।
उदर रोगों में इसको पुनर्वा क्वाथ के साथ इसको लेना चाहिए। इस तरीके के बहुत सारे रोगों में काम करता है जो कि अलग-अलग अनुपान के हिसाब से इसको लेना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं इसके रोगों के बारे में। अगर वात रोगों को शांति के लिए अगर आप इसका प्रयोग करते हैं, वात रोगों को नष्ट करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं तो रासना, गिलोय, एरंडमूल, दशमूल और प्रसारणी अजवाइन के क्वाथ के साथ इसको सेवन करना चाहिए। अगर पित्त रोगों की इसकी पित्त रोग अधिक हैं उसके नष्ट करने के लिए इसको ले रहे हैं तो इसको जो है अन्य औषधियों के साथ जैसे वासा हो, वासा है, खजूर है, कुटकी है, मुनक्खा, नेत्रबाला, चंदन, इनका जो क्वाथ होता है उसके साथ इसको प्रयोग करना चाहिए। अगर कफ रोगों के लिए इसको ले रहे हैं तो तिरकुटा, गोमूत्र, नीम की छाल, पोकरमूल, गिलोय, अजवाइन, पीपला मूल के क्वाथ के साथ इसको प्रयोग करना चाहिए। अगर नासूर के लिए इसको प्रयोग कर रहे हैं तो इसको ग्रंथि या गंडमाला के लिए इसको प्रयोग कर रहे हैं तो इसको त्रिफला क्वाथ के साथ ही लेना चाहिए। अगर खुजली के लिए इसका प्रयोग कर रहे हैं तो इसको दारू हल्दी या पटोल पत्र के क्वाथ के साथ इसको लेना चाहिए। अगर इसको जलोदर रोग के लिए ले रहे हैं या कुष्ठ रोगों के लिए इसको ले रहे हैं तो हरड़, पुनर्वा, दारू हल्दी, गोमूत्र, गिलोय के क्वाथ के साथ इसको लेना चाहिए। ये सभी जो है अनुपान मैंने इसमें बताए, इससे ज़्यादा बहुत सारे हैं जो कि अनुपान से बहुत सारे रोगों में काम करता है, लेकिन जो विशेष रूप से इसका प्रयोग किया जाता है वो सभी प्रकार के वात विकारों के लिए किया जाता है। दोस्तों आपको मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि जो वात रोग होते हैं वो चौरासी प्रकार के वात रोग होते हैं, उन सभी में ये काम करता है। इसमें एक स्वर्ण भस्म युक्त भी आता है जो कि महायोगराज गुग्गुलु स्वर्ण युक्त के नाम से आता है। उसके बारे में मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ। उसमें और भी ज़्यादा इसमें भस्म या और इसमें स्वर्ण भस्म वगैरह मिलाकर उसको और भी ज़्यादा प्रभावशाली और पावरफुल बनाया गया है। ये जो औषधि है ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट देने वाली और सभी प्रकार के दर्द में काम करने वाली है। इसका रिजल्ट आपको बहुत जल्दी देखने को मिलता है। वैसे तो गूगल का जो है आपको लंबे समय तक खाना होता है, लेकिन जो स्वर्ण युक्त औषधि हैं, अगर इसमें महायोगराज गूगल विद गोल्ड लेते हैं तो आप उसका रिजल्ट आपको बहुत जल्दी देखने को मिलता है। और ये आपके सभी प्रकार के जितने भी जो बड़ी उम्र के लोग होते हैं, जिनको घुटनों में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द रहता है या मांसपेशियों में दर्द रहता है, हड्डियों में दर्द रहता है, जिनको चलने फिरने की भी काफ़ी परेशानी रहती है, उन लोगों के लिए ये अमृत है और उनको इसका प्रयोग अवश्य करना चाहिए। आप इसका प्रयोग अपने डॉक्टर के सलाह से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं।
इसके अगर और गुणों की बात करें तो यह जो गूगल है ये त्रिदोष जन्य रसायन है और ये सभी प्रकार के वात व्याधि को नष्ट करता है। इसमें आमवात जो है, पक्षाघात, संधिवात, वात रक्त, उदरवात, मेदोवृद्धि, हृदय का ज़्यादा जकड़ना और मदाग्नि, श्वास रोग, खांसी, पुरुषों के वीर्य दोष, स्त्रियों के रजोदोष, इन सभी में ये काम करता है। इसके साथ साथ कमला, कुष्ठ, नेत्र रोग, इन सभी रोगों को नष्ट करता है। इसका जैसा कि मैंने बताया, इसके अनुपान के हिसाब से इसको अलग अलग औषधियों के साथ इसको लिया जाता है। ये जो है कठिन से कठिन वात रोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी औषधि है और ये बहुत ही प्रभावशाली औषधि है। इसका प्रयोग जब आप करेंगे तो आप इसके रिजल्ट से भली भांति इसके परिचित परिचित हो जाएंगे। इसके और भी अगर स्नायुशूल के लिए इसका प्रयोग करते हैं तो ये शरीर के प्रत्येक अंग के जो स्नायुशूल होते हैं उन सब में बहुत ही अच्छा काम करता है और इसको जो है महामंजिष्ठादि क्वाथ के साथ इसको लेना चाहिए। इसलिए उन्माद रोगों को भी नष्ट किया जाता है। अपतंत्र रोगों के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। हिस्टीरिया रोग के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसमें एक बात आपको ध्यान रखनी है कि इसको जो जब भी इसका प्रयोग करते हैं तो इसको कुछ लोगों को होता है कि कुछ गर्म चीज़ें सूट नहीं आती है, तो उन लोगों को ध्यान रखना है कि इसका जो प्रभाव होता है वो थोड़ा गर्म होता है और ये आपको शरीर में थोड़ी गर्मी पैदा कर सकता है। अगर आपको ऐसे लक्षण दिखाई दे तो आप बिल्कुल अपने डॉक्टर से संपर्क कीजिए। और इसका जो प्रभाव है वो आप इसके साथ जैसे प्रवाल पिष्टी है या प्रवाल भस्म है, इस तरीके की अन्य औषधियों को मिलाकर अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो इसके जो ये आपका गर्म इसका स्वभाव होता है उसको ये शीतल करता है और इसके पूरे गुण भी आपको मिलते हैं। इसका प्रयोग सभी प्रकार के मस्तिष्क रोगों के लिए भी किया जाता है। इसका प्रयोग विशेष रूप से वातवाहिनी नाड़ियों पर होता है। नसों में जैसे वायु भर जाती है तो जिसके कारण हाथ पैरों में ऐंठन, दर्द, इस तरह की शिकायत होती है, उन सभी में ये काम करता है। स्नायु को मजबूत करता है, वातवाहिनी नाड़ियों को मजबूत करता है और उसमें जितने भी प्रकार के रोग होते हैं उन सबको नष्ट करता है। इसके साथ साथ ये आपको हष्ट-पुष्ट बलवान बनाता है। इसका लगातार प्रयोग अगर आप करते हैं तो ये आपको ओजपूर्ण और कांतिवान बनाता है। इसका प्रयोग आप बिल्कुल अपने जो है डॉक्टर या वैद्य की सलाह से कर सकते हैं। उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। इससे संबंध में अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताइए आपको ये जानकारी कैसी लगी। ऐसी और जानकारी वाली वीडियो देखते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल के निशान को भी दबा दीजिए।
आप हमारे सपोर्ट के लिए इस जानकारी को आप अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। धन्यवाद।